हलो, आज हम आपको मलाई से गी बनाना बताएंगे, इसमें दो चीज़े बताएंगे, यह देखें, यह मलाई है, जो कि मेरे डेड़ किलो दूद आता है, तो मैं इस प्रकार से उपर से मलाई निकाल लेती हूँ, और फंतरा दिन में यह पूरा कटोरा बढ़ जाता है, फिर म अब इसको फ्रीज में रख देता है, अगर आप मेरी तरीके से गी बनाएंगे, तो आपका गी कभी भी खराबने होगा, अभी गर्मी का सीजन है, तो वो गी बनता नहीं है, तब यह जमा हुआ है, मलाई, तो देखें किता अच्छा जमा हुआ है, यह फ्रीज में पड़ा अगर गर्मी में आप से गी नहीं बनता है, माल लो, तो मेरे तरीके से आप बनाऊगे, तो बोच जनने बताते हैं, मलाई को फेटना, कनना और गी बनाना, तो मलाई उससे जल जाती है, गी भी नहीं बनता है, और इस तरीके से बनाऊगे तो आपके छाज भी बन जाएगी और घी भी निकल जाएगा अब मैं इसमें फोड़ा पानी डालूंगी मट्की वाला पानी है थंदा लेता पानी डाल दिया मैंने और अब मैं इसको चलूंगी तो अब फिर आपको बताती हूँ कि अब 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 इसको एसी जली वाली चमस लेंगे और किसी बड़तन में निकाल लेता है इसको कि अब डईड़ किने गच घुटता है और कि अब अबस्कe कि बचिता है उता है कि देगें दूसरी बार कभी हमने निकाल लिया है कितना अच्छा गी निकला है और बहुत ही आसान तरीके से बहुत सारा गी निकलेगा आप जो दूसरे वीडियो में देख करके मलाई को फेटनान गरम करनान उससे कोई गी निकलता है सारी मलाई जल जाती है आपकी और पागल बनाते है ऐसे अगर आप इस तरीके से गी निकलोगे तो आपका मतलब आदा किलो गी मेरा डेड़ किलो दूद लेती हूं मैं उसमें मेरे पंदरा दिम में आदा किलो गी निकल जाता है घर का और यह मेरे गाय का दूद है तो आपको निए गी के गरम करके भी बताऊंगी बिल्कुत तीले कलर का गी होगा एक देश्री गी जो हजार उपए किलो से कम नहीं मिलता है मार्केट में गाय का पीवर गी जो हजार उपए किलो से कम नहीं मिलता है यह देखे हमारा गी बन गया है इसमें मिक्सर में भी देख लिए कुछ भी नहीं है और इसमें पोड़ा सा पानी डाल करके इस गी के उपर डाल देंगे फंडा पानी तक कि इसकी स्माइल वगेरा नि पानी को आम याज अई किसी बंतन में इस पानी को लूड़ा एक इस पानी को तो फेकना है यसे तो मलई अगर आप सर्दी में ऋक्या गिनाते हो तो मतल ti नहीं होते है फर मले कि मर तो तो चाप कर अपелियों आती है यह तो सरी में बनाते हो को और शक्याट निकल गया है, यह इतना सारा गीवना है, यह कटोरे के अंदर, देखिए, इसे हाथ को ऐसे लगा करके, और सारा पानी दबा करके निकाल सकते हो, कुछ भी नहीं विग लेगा, यह सारा पानी निकल गया, यह देखिए, अबने इसको गरम करने के लिए रख दिया है, गेस के उपर, और यह पिंगलना सुरू हो गया है, अभी हम आपको बताएंगे, गी कैसे बनता है, अभी तो हमने टेज फ्लेम पर रखा है, अब इधर देखिए, तो यह देखिए, वो तो हमारा घी बन रहा है, आपका बटर बन जाएगा, तो एक से हमारे तीन काम हो गए, मखन मिल गया आपको खाने के लिए, और यह बटर बन जाएगा, ऐसे हम इसको प्लेट करके जमा देते हैं, इसमें पानी आरा थोड़ा सा निकाल देते हैं, या फिर इसको आप छलने में डालके, रख दीजे ज अधे आपको आपको इसे करके जमा देजे, और यह जो मखन बन गया है, अगर आपके मुँह में पेट में छाल से हो रहे है तो यह आप एक स्टैर्ब मखन रोच खाळीजे, निकाल करके, मैं इसको मेरे बतीजे के छाल लेको खिला रही हूँ हूँ, मखन भगवान खाते करते इसको मखन को और यही मखन है कि एक यह देखिए है कि हमारा जी देखिए यह बन करके तयार है वस इसको आप आज पर बना रहेका इसको इलाते रहो चाकि यह जले नहीं तार इसको एक उकली और मड़्य पर रख दीजिए और अगर आपका गी गर्मी में नहीं निकलता है तो एक-दो क्यूब साथ बरफ की डाल दीजिए उसके अंदर जब आप मिक्सर में इसको बनाए तो यह सब दाने जैसा गी बनेगा यह देखिए कितना अच्छा गी बन रहा हमारे इसका कलर देखिए और ना हमारी कड़ाई ख्राब होई है और ना हमारा कुछ वेस्ट हुआ है यह कम से कम आदा कि लोगी के आसपास होगा यह यह तो इसमें से अन्य थोड़ा सा वह बटर निकाल के जमात दिया है तो बटर भी आपको बजार से लाने की जुरोत नहीं है वही बटर है और वही मखन है और उसको गरम करो तो यह गी है कोई अलग-अलग चीज नहीं है वह आपकी वीडियो में आपको बेवकु बनाते बनाना करना सारा यह देखेंगी हुमारा अभी हम इसको आपको छान के भी बताएंगे अभी यह देखे है हमारी कड़ाई भी गरम है अभी तक यह उकल रहा है इसलिए हम इसको छान लेते हैं नहीं तो यह क्या होगे ज्यादा काला हो जाएगा पूरे मकान में घी की खुशबू अरे यह बहुती सुद्ध घी एकदम कोई मिलावट नहीं कुछ भी नहीं देखेंगे कित्ता से कच्छा निकला जरा आसा कच्छा निकला इसके अंदर और यह कड़ाई के अंदर आप गरम पानी डाल इसको पानी डालके गरम कर लीजिए तो उकाली ले लिए अच्छी तरह से पानी तो पड़ा ही भी आपकी साब हो जाएगी कोई दिक्कत में आएगी इसमें मैं अभी इसमें पानी डालके इसको रज़ूंगी गेस के उपर तो यह सारा मतलब गरम होने के बाद में जो भी है जो निकल जाएगा यह मैंने पेज पर आपको दिखाने के लिए तेज गेस पर बनाया आपके आप गेस को मेडियम कर दी जो फुकल फुकलता रहेगा यह देखिए यह हमारा आदा किलो से भी जादा घी बनाए लेखिए अंदर इदर से दिखा इदर लाइट का चलका पर नहीं दिखनी रहा है इदर आते दिखा यह है और देखिए किता पीला गी एकदम गाय का गी है इसना मारा कुछी भी नहीं था मैरा को गी बनाना था इसलिए मैंने सुच्छा आपको भी वीडियो बता देखिए यह चलबज मैं देखिए अलब बताती आपको यह लेखे बिलकुल पीला यह वाला गी आपको पीवार और सुथ गी बना हुआ है यह आपको मार्केट में गाय का जो गी बनता है मैं आप तक पलमाने में के के भर एक फिर एक दिन वो बार रखेंगे, जमने के बाद में उसको वापस फ्रीज के अंदर रख दीजिए, फिर वो फ्रीज में पढ़ी रहेगी, एक दिन में बनाओ, दो दिन में पढ़नाओ, फिर आवे से मिक्सर में उसको गी को निकाल लेजिए, तो आपका गी भी ऐसा ही आपको ध्यान रखनी और मान लो, गर्मी में आपका फिर भी गी नहीं निकल रहा है, तो दो चाट क्यूप उसके अंदर बरब की डाल देना, तो वो दानेदार गी उसका बन जाएगा, और आपका कुछ भी मटेरियल वेस्ट नहीं जाएगा, ये देखे, इसमें से हमारी ये छाट भी निकली है, तो अभी तो ये क्या है, गर्मी की, मलाई की छाट है, तो ये कडवी हो जाती है, जो उप्योग में नहीं आती है, इसको अंगाई को फिला देंगे, और सर्दी में तो ये छाट हमारी उप्योग में ले सकते हो, आपकडवी नहीं होती है, सर्दी ये वाइ